राजस्थान की राजनीति सरगर्मी अब एक नए मोड़ पर आ गई है। देवली-उनियारा सीट से टिकट नहीं मिलने के बाद विजय बैंसला के समर्थकों में कई सवाल उठ रहे हैं। क्या विजय बैंसला कांग्रेस ज्वाइन करने वाले हैं? आइए जानते हैं इस संभावित राजनीतिक परिवर्तन के पीछे की कहानी। राजस्थान में बड़ी राजनीतिक सरगर्मी, टिकट न मिलने पर बैंसला की दुविधा, राजनीति में नई चालें, बैंसला पर सस्पेंस, क्या होगा चुनावी भविष्य? सबसे पहले विजय बैंसला की राजनीतिक पृष्ठभूमि पर एक नजर डालते हैं। विजय बैंसला जो गुर्जर समुदाय में एक प्रमुख नेता माने जाते हैं, उनको भाजपा से टिकट नहीं मिलने के बाद अब उनकी राजनीतिक स्थिति संदेह के घेरे में है। हाल ही में राजेंद्र गुर्जर को देवली-उनियारा सीट से टिकट मिलने के बाद विजय बैंसला के समर्थकों में असंतोष की लहर है। उनके समर्थक ये तक पूछ रहे हैं कि जब बैंसला को टिकट नहीं मिला तो वह भाजपा में क्यों हैं। अब विजय बैंसला के दिल्ली दौरे की सच्चाई पर नजर डालते हैं। बताया जा रहा है कि विजय बैंसला इन दिनों राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के दौरे पर हैं, जिससे अटकलें लगाई जा रही है कि वह कांग्रेस के नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। क्या यह मुलाकात उनके लिए एक नया राजनीतिक मोड़ ला सकती है? राजनीतिक जानकारों के अनुसार बैंसला कांग्रेस नेताओं से चर्चा कर रहे हैं, जो इस बात का संकेत है कि वह पार्टी में शामिल होने की योजना बना सकते हैं। प्रदेश में हुए दो हज़ार तेईस के विधानसभा चुनाव के दौरान भाजपा की स्थिति क्या थी, तो इस पर भी एक नजर डाल लेते हैं। बताया जाता है कि विजय बैंसला ने आसीन से टिकट मांगा था, लेकिन भाजपा ने उन्हें देवली-उनियारा से उम्मीदवार बना दिया। पार्टी का मानना था कि गुर्जर बाहुल्य सीट पर बैंसला का प्रभाव रहेगा, लेकिन चुनाव परिणाम विपरीत रहे, जिससे भाजपा को वहां हार का सामना करना पड़ा। अब दो हज़ार चौबीस के उपचुनाव में बैंसला को मौका नहीं दिए जाने के बाद उनकी स्थिति काफी कमजोर हुई है। विजय बैंसला को भाजपा के लिए जहां संभावित हानि माना जा रहा है, तो कांग्रेस के लिए उन्हें संभावित लाभ के तौर पर भी देखा जा रहा है। अगर विजय बैंसला कांग्रेस में शामिल होते हैं तो यह पार्टी के लिए एक बड़ा लाभ हो सकता है। गुर्जर आरक्षण संघर्ष समिति के अध्यक्ष रहते हुए उन्होंने सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाने की मांग की थी। इससे साबित होता है कि बैंसला कांग्रेस के साथ अपनी राजनीतिक दृष्टि को जोड़ने के लिए तैयार हैं। हाल ही में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने एक इंटरव्यू में कहा था कि कुछ बड़े नेताओं के परिवारों को उपचुनाव में टिकट दिए जा सकते हैं। इसमें विजय बैंसला का नाम भी शामिल हो सकता है। अगर बैंसला कांग्रेस में शामिल होते हैं तो यह भाजपा के लिए एक बड़ा झटका साबित हो सकता है।
तो दोस्तों, इस चर्चा में हमने विजय बैंसला की राजनीतिक स्थिति और उनके संभावित कांग्रेस में शामिल होने की अटकलों पर रोशनी डाली। यह देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले दिनों में उनके फैसले का क्या असर पड़ेगा और क्या यह भाजपा के लिए एक नया संकट लाएगा या कांग्रेस के लिए एक सुनहरा अवसर। विजय बैंसला का राजनीति भविष्य अभी अनिश्चित है। क्या वह कांग्रेस में शामिल होंगे या भाजपा में ही रहकर अपने भविष्य को संवारेंगे? यह सवाल अब भी अनसुलझा है। आपकी राय क्या है? क्या आपको लगता है कि विजय बैंसला कांग्रेस ज्वाइन करेंगे? आपकी राय हमारे लिए महत्वपूर्ण है। हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। हम आपके लिए इसी तरह की रोचक और महत्वपूर्ण जानकारियां लाते रहेंगे। आगामी राजनीतिक हलचलों पर हमारी नज़र बनी रहेगी। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।